Hey everyone, welcome back Sanaz world, hoping you all are doing super great. Friends, आज की वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ वो हमारी डेली स्किन केयर का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। बाय the title आप ऑलरेडी समझ गए होंगे कि आज की वीडियो में सनस्क्रीन की बात करने वाली हूँ। सनस्क्रीन रिलेटेड वीडियो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर किया है, जिसमें मैंने दो सनस्क्रीन को आपस में कंपेयर किया था। मैं इस वीडियो की बात कर रही हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो गो एंड वॉच, लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। एंड उस वीडियो में मैंने sunscreen related every single point आपके साथ शेयर किया था कि हमें सनस्क्रीन कब अप्लाई करना चाहिए, क्यों अप्लाई करना चाहिए, क्या क्या बेनिफिट है सनस्क्रीन से एंड क्या क्या मिथ है जो हम फेस करते हैं सनस्क्रीन रिलेटेड। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Plum green tea day light sunscreen gel with S P F thirty five. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe and bell icon जरूर प्रेस करिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। So let's start today's video. तो friends, this is Plum green tea day light sunscreen gel with S P F thirty five and this one is for combination oily and acne prone skin, that means dry skin वाले इसे यूज़ ना करें। टॉकिंग अबाउट Plum ना, तो Plum के बहुत से प्रोडक्ट्स की रिव्यूज़ मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपने नहीं देखा तो मेरे चैनल पर पूरी एक प्लेलिस्ट है स्किन केयर की, आप वहां से चेक कर सकते हैं। I guess eight या टेन प्रोडक्ट की मैंने रिव्यूज़ आपके साथ शेयर किए हैं Plum रेंज से। ये बात अलग है कुछ का रिजल्ट मेरे लिए निगेटिव भी रहा, वो भी मैंने उन वीडियोज़ में बताया है कि कौन से प्रोडक्ट मेरे लिए बेनिफिशियल नहीं रहे, but most of the product मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहे हैं। तो इसलिए मैं कह सकती हूँ कि Plum एक ट्रस्टेड ब्रांड है, आप इजीली इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। रीज़न बीइंग कि इनके प्रोडक्ट्स में प्लेथलेट सल्फेट्स इस टाइप की चीज़ें नहीं होती हैं जो कि हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होती है। ये हंड्रेड परसेंट वीगन होते हैं। That's the reason you can trust them. Coming to this particular product, तो आप देख सकते हैं इस टाइप की ये वाइट पैकेजिंग में है, लाइक वाइट कार्डबोर्ड पैकेजिंग है विद this green, काफ़ी अच्छा सा कॉम्बिनेशन है एंड सारे Plum प्रोडक्ट का कॉम्बिनेशन, कलर कॉम्बिनेशन यही होता है, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। एंड अंदर कुछ इस टाइप से ये ट्यूब फॉर्म में है। कंसिस्टेंसी की अगर मैं बात करूँ ना तो you can see creamy consistency है, but you can blend it easily. बहुत अच्छे से ये ब्लेंड हो जाता है। एंड the best thing ना जो मैंने फील की है, बाकी की सनस्क्रीन जब आप लगाते हैं ना तो एक वाइट पैच आ जाता है, तो लगाने के बाद आपको एटलीस्ट टेन मिनट का वेट करना पड़ता है उसे रिमूव होने का, एंड then आप उसके ऊपर कुछ अप्लाई कर सकते हैं। बट इसके साथ ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ये तुरंत हमारी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है बिना कोई वाइट पैच दिए। तो आप मेकअप बेस के लिए भी इसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जल्दी जल्दी आपको करना रहता है, ज़्यादा टाइम नहीं होता है। तो मुझे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है। प्लस ये बहुत ही अच्छे से हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, लाइक री एप्लीकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, आपने एक बार लगा लिया तो अराउंड सिक्स आवर तो ये ईजिली चल जाता है। ये मैंने ट्राई किया है। फर्स्टली अगर मैं बात करूँ इंग्रेडिएंट की, तो एज it's clearly mention कि ये ग्रीन टी सनस्क्रीन है। ग्रीन टी के बेनिफिट आप सबको पता होंगे। ग्रीन टी हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, एक्ने को प्रिवेंट करता है, साथ ही अगर आपको रेडनेस या फिर इरिटेशन की प्रॉब्लम है तो उसे भी सॉल्व करता है एंड प्री मैच्योर एजिंग से भी फाइट करता है। कमिंग टू द प्राइस, तो it retail for rupees five hundred seventy five for fifty M L quantity. हो सकता है आपको ऐसा लगे कि मार्केट में अवेलेबल अदर सनस्क्रीन से ये थोड़ा सा प्राइसी है, बट ट्रस्ट में जब आप इसे यूज़ करना स्टार्ट करेंगे तो आपका ये मिथ भी दूर हो जाएगा, because it's worth the price.
क्योंकि ये अपने सारे क्लेम्स पे एग्जैक्ट है। Now coming to the point कि आपको इसे यूज़ कैसे करना है, तो जैसे आप अदर सनस्क्रीन को यूज़ करते हैं वैसे ही आपको एक जनरस अमाउंट ले लेना है। लेट मीन्स सनस्क्रीन में कोई कंजूसी नहीं करनी है। उसे डॉट डॉट फॉर्म में अपने पूरे फेस पे क्रिएट करिए एंड देन अपने हाथों से इसे circular motion and upward motion में मसाज करिए। एक बात मैंने पहले भी शेयर की थी कि सनस्क्रीन एटलीस्ट टेन मिनट पहले, दैट मीन्स स्टेप आउट होने से आपको टेन मिनट पहले अप्लाई करना है, जिससे वो आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। And one more thing to remember ना, सनस्क्रीन अप्लाई करते टाइम सिर्फ अपने फेस पर ही ना ध्यान दे, अपना नेक, हैंड, इन सब चीज़ों पे भी ध्यान दे। कई बार क्या होता है हम सिर्फ फेस तक ही रह जाते हैं, बाकी के एक्सपोज पार्ट को छोड़ देते हैं, बट ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना है। अपने सारे एक्सपोज पार्ट पे हमें अच्छे से सनस्क्रीन अप्लाई करना है। Now coming to my personal experience कि मुझे ये प्रोडक्ट यूज़ करने पे कैसा लगा। फर्स्ट थिंग मैंने ऑलरेडी बताया कि इस प्रोडक्ट में कोई भी पैराबेन, प्लेटलेट, सल्फेट या फिर एनिमल डिराइव्ड इंग्रेडिएंट नहीं है। दैट्स द बेस्ट रीज़न कि कोई भी हार्मफुल इंग्रेडिएंट इसमें नहीं है। सेकंड पॉइंट इज़ कि अप्लाई करने के बाद आपके फेस पे वो वाइट पैचनेस नहीं रहता है। ये बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन पे एब्जॉर्ब हो जाता है, स्किन को एक नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। री एप्लीकेशन की कोई ज़रूरत नहीं होती है, बार बार आपको री अप्लाई नहीं करना है। आपने एक बार लगा लिया तो फाइव टू सिक्स आवर्स के लिए भूल जाइए। एंड द बेस्ट थिंग ना कि आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज भी रखता है और एक ग्लो भी ऐड करता है। That's the reason I am in love with this product. तो अगर अभी तक आपने Plum सनस्क्रीन नहीं ट्राई किया है ना तो जस्ट गो एंड ट्राई, आप बाकी के सनस्क्रीन भूल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये quick review about Plum green tea day light sunscreen gel with S P F thirty five. अगर प्रोडक्ट अभी तक आपने ट्राई नहीं किया है तो just go and try, you won't regret. Purchase link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और भी कोई अदर डिटेल होगी तो वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, प्रोडक्ट रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दी। स्टिल आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन, क्यूरीज या सजेशन हो related to product, feel free to pen down in comment section. तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपके लिए आज की वीडियो हेल्पफुल रही होगी। If yes then make sure इस वीडियो को लाइक करिए, अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.